Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 56 है। और जैसा कि आपको पता है कि हम पिछले वीडियो में एक नई कंपनी हमने बनाई थी और उसमें हमने क्लोजिंग बैलेंस जो था ये हमने चढ़ा दिया था, ठीक है। ये सारे लेजर बनाए थे और क्लोजिंग बैलेंस हमने चढ़ा दिया था। अब यहाँ पर हम आगे कंटिन्यू करते हैं और हमारा जो मंथ है ये जुलाई है, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि अस्सी हज़ार रुपये बैंक में जमा किए गए। तो सिंपल सी एंट्री है, यहाँ पर वाउचर कंट्रा होगा और यहाँ पर आपका डेबिट में हो जाएगा बैंक और क्रेडिट में होगा कैश, ठीक है। सिंपल सी एंट्री है। तो चलते हैं यहाँ पर सीधे वाउचर में और यहाँ पर उससे पहले आपको दिखा देते हैं ट्रायल बैलेंस में। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा ओपनिंग बैलेंस है जो कि हमने पिछले वीडियो में एज अ क्लोजिंग बैलेंस ये चढ़ाया था, ठीक है। और यहाँ पर आप डे बुक में देखेंगे इसमें यहाँ पर कोई भी एंट्री पास नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर एंट्री पास नहीं है और जो ट्रायल बैलेंस आपको हमने दिखाया ये ट्रायल बैलेंस क्लोजिंग बैलेंस की वजह से आ रहा है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अब चलते हैं और एंट्री पास करते हैं। जैसा कि पहला क्वेश्चन है कंट्रा वाउचर पर, तो यहाँ पर आपका वाउचर होगा कंट्रा और क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा कितना, अस्सी हज़ार रुपये, क्योंकि हम ये पैसा बैंक में जमा कर रहे हैं। डेबिट आईसीआईसीआई बैंक और एंटर और फाइनली यहाँ पर एक्सेप्ट। तो ये एंट्री पास हो गई, सिंपल सी एंट्री थी। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन जो है ये आपका है company purchase following item from Neha computer, यानी कंपनी ने क्या किया है, नेहा कंप्यूटर से कुछ आइटम परचेज किए हैं और ये न्यू दिल्ली के ही हैं, ऑन क्रेडिट यानी उधार खरीदा है और ये इनका GSTN नंबर है, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि हम भी न्यू दिल्ली के हैं, तो यहाँ पर CGST और SGST लगेगा, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पर आपको ये पता है कि अभी हम मैन्युफैक्चरिंग पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर इसमें कुछ नया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर सिंपली परचेज किया गया, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग की बात तो बाद में आती है। होता क्या है, जब हम मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो वहाँ पर सबसे पहले तो हम इन्वेंट्री ही परचेज करते हैं। इन्वेंट्री यानी कि रॉ मटेरियल खरीदते हैं, ठीक है। जो भी खरीदेंगे वो रॉ मटेरियल कहलाएगा। रॉ मटेरियल को परचेज करेंगे तो वो हमारी परचेज की ही एंट्री होगी जो कि हम कर चुके हैं, ठीक है। इन्वेंट्री मैनेजमेंट विद GST जब हमने देखा था तो वहाँ पर परचेज और सेल की एंट्री अच्छे से समझ लिया था कि किस तरीके से पास की जाती है। अगर आप भूल गए हैं तो पहले उसको देखें, ठीक है। अब भूल सकते हैं क्योंकि बीच में हम सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद GST पढ़े हैं ना, तो वहाँ पर हम जो है परचेज और सेल की एंट्री वहाँ पर हमने नहीं देखी, तो हो सकता है कि थोड़ा सा जो है आप भूल गए हो, तो आप जो है एक बार देख लें, ठीक है। फिर से एक बार देख लें कि परचेज और सेल की entry stock item stock group किस तरह से क्रिएट किए जाते हैं, गोडाउन वगैरह समझ लें एक बार, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर Manufacturing Organization है तो इसमें क्या होगा, सबसे पहले हम रॉ मटेरियल को परचेज करेंगे जिसकी एंट्री बिल्कुल नॉर्मल होगी। फिर उसके बाद बीच में क्या होता है, उसकी प्रोसेसिंग होती है, यानी जो हम परचेज करते हैं वो हमारा क्या होता है, रॉ मटेरियल होता है, और उस रॉ मटेरियल से मिला करके मतलब हम कुछ प्रोसेसिंग करते हैं और प्रोसेसिंग के दौरान जो मतलब उस इन्वेंट्री को मैनेज करना होता है उसी को हम बोलते हैं मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। और फाइनली उस माल को क्या करते हैं, हम सेल कर देते हैं, जो कि हमारा फिनिश्ड गुड्स के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें तीन गोडाउन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। जब हम माल को खरीदेंगे तो उसे हम बोलेंगे रॉ मटेरियल और उसको हम रखेंगे रॉ मटेरियल गोडाउन में। और दूसरा जॉब वर्क गोडाउन, यानी कि जब हम इस जो हमारा रॉ मटेरियल है जब इस पर हम मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो उसको रखेंगे जॉब वर्क गोडाउन में, और जब वो रेडी हो जाएगा बिकने के लिए तो उसको हम रखेंगे फिनिश्ड गुड्स गोडाउन में। क्लियर है। तो यहाँ पर तीन गोडाउन हमारे क्रिएट होंगे। गोडाउन कैसे क्रिएट करना है आपको अच्छे से पता है, हम देख चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली हमें तीन गोडाउन बनाने हैं और परचेज का लेजर बनेगा, CGST SGST का लेजर बनेगा और नेहा कंप्यूटर का लेजर बनेगा, ठीक है। तो चार लेजर बनेंगे और ये सारे स्टॉक आइटम बनेंगे और इनका जो अंडर रहेगा तो आप चाहें तो इनको प्राइमरी के अंदर छोड़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक रॉ मटेरियल नाम का ग्रुप भी बनाएंगे, ठीक है। एक रॉ मटेरियल नाम का स्टॉक ग्रुप बनाएंगे और एक रॉ मटेरियल गोडाउन नाम का एक गोडाउन भी बनाएंगे, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना, रॉ मटेरियल गोडाउन ये आपका गोडाउन है और रॉ मटेरियल ये आपका रहेगा एक स्टॉक ग्रुप, जिसके अंदर हम रखेंगे जो भी हम स्टॉक आइटम परचेज करेंगे जो हमारे रॉ मटेरियल से रिलेटेड होंगे, क्योंकि ये हमारे रॉ मटेरियल है। बात समझ आ गई। इनसे हम तैयार करेंगे एक कंप्यूटर, ठीक है। तो वो जो हमारा कंप्यूटर होगा उसे हम सेल करेंगे, तो वो हमारा होगा फिनिश्ड गुड्स, ठीक है। तो उसके लिए हम स्टॉक ग्रुप अलग से बनाएंगे, जब मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तब की बात है। फिलहाल अभी यहाँ पर आपको पता चल गया होगा हमें क्या क्या करना है। सिंपल सी परचेज वाउचर में एंट्री होगी, परचेज लेजर बनेगा, CGST SGST का लेजर बनेगा, नेहा कंप्यूटर का लेजर बनेगा, ये सारे स्टॉक आइटम बनेंगे और इसका एक स्टॉक ग्रुप बनेगा रॉ मटेरियल का, और एक हमारा बनेगा unit of measure NOS, number of system आपको अच्छे से पता है, और यहाँ पर ये तीन गोडाउन क्रिएट होंगे। तो इतना क्रिएट करने के बाद फाइनली यहाँ पर ये एंट्री हम पास कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर अब चलते हैं सीधे tally prime पर और यहाँ पर इस एंट्री को करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्या करना है, गोडाउन क्रिएट करना है। तो यहाँ पर गोडाउन बनाने के लिए आपको पता है यहाँ पर आपको जाना है क्रिएट में, ठीक है। गोडाउन बनाने के लिए आपको कहाँ जाना है, क्रिएट में जाना है। कुछ भी क्रिएट करना हो आपको क्रिएट में ही जाना है, ठीक है। क्रिएट में जाएंगे और यहाँ पर आपको जाना है लोकेशन में। गोडाउन बनाने के लिए कहाँ जाना है, लोकेशन में, और यहाँ पर आप गोडाउन का नाम रखेंगे, raw material godown, finished good godown या जॉब और गोडाउन, जो भी है तीनों गोडाउन आपको यहाँ से बनाने हैं, अंडर प्राइमरी के रखना है, क्लियर है। तो यहाँ पर हमने गोडाउन पहले से बना रखे हैं क्योंकि आपको, आपको भी आता है गोडाउन बनाना, तो इसलिए हमने पहले बना रखा है, ठीक है। चलिए वापस आते हैं और इस तरह से यहाँ से हम यूनिट ऑफ मेजर बना लेंगे। यूनिट में जाएंगे, सिंबल में नॉस, फॉर्मल नेम में आपका नंबर रहेगा और यूनिट क्वांटिटी कोड जो है वो हम एनओएस सेट कर लेंगे, ठीक है। वापस आते हैं तो यहाँ पर हमने लोकेशन और यूनिट दोनों बना लिए, स्टॉक ग्रुप भी हम बना लेंगे, स्टॉक ग्रुप भी हम बना चुके हैं, यहाँ पर आपको दिखा देते हैं अल्टर में। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्टॉक ग्रुप हमने बना रखा है एक रॉ मटेरियल का, और यहाँ पर स्टॉक आइटम अभी हमने नहीं बनाए, बाद में बनाएंगे। और यूनिट यहाँ पर हमने नॉस बना रखी है, लोकेशन भी हमने जो है ये तीनों गोडाउन बना रखे हैं। बात समझ आ गई। तो ये इतना हमने क्रिएट कर लिया है। अब यहाँ पर हम चलते हैं सीधे वाउचर में और बाकी की जो चीज़ें बची हैं उनको हम एंट्री करने के दौरान ही बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा वाउचर रहेगा परचेज, तो यहाँ पर हम प्रेस करते हैं एफ नाइन, परचेज वाउचर रहेगा, ठीक है। सॉरी सेल्स लग गया। तो वाउचर यहाँ पर आपका परचेज रहेगा और यहाँ पर मोड में आप जाएंगे चेंज मोड में, तो यहाँ पर आपका जो है सेलेक्ट करना है आपको आइटम इनवॉइस, ठीक है, आइटम इनवॉइस, तभी यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। और यहाँ पर आपके सामने जो परचेज लेजर आ रहा है, अगर ये नहीं आ रहा है तो उसके लिए आपको पता है यहाँ पर आपको एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है और यहाँ पर यूज़ कॉमन लेजर ये ऑप्शन आपको मिलेगा, इसे आपको यस कर लेना है, ठीक है। और उसके साथ यहाँ पर आपको modify tax rate detail GST ये भी आपको जो है यस करके रखना है, ठीक है। इन सब के बारे में आपको अच्छे से पता है क्यों यस करना है और इससे क्या होता है। तो फिलहाल यहाँ पर हम एक बार वापस बैक जाते हैं और फिर से चलते हैं वाउचर में। तो वाउचर यहाँ पर आपका परचेज है, पार्टी नेम में यहाँ पर क्या होगा, नेहा कंप्यूटर जिनका लेजर बनेगा, तो यहाँ पर हम लेजर बनाते हैं नेहा कंप्यूटर्स। और ये अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के, आपको पता है अंडर सन्ड्री क्रेडिटर क्यों जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर इनसे हम माल उधार खरीद रहे हैं। मेंटेनेंस बिल बाय डिटेल यस रहेगा और एंटर करेंगे। यहाँ पर ये स्टेट इनकी दिल्ली है और रेगुलर, और यहाँ पर इनका GST नंबर, तो यहाँ पर हम GST नंबर इनका यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ये एक डमी GST नंबर है, आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एंटर करेंगे और यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे, एंटर एंटर एंटर, और फाइनली यहाँ पर इसको भी हम कंट्रोल कर लेते हैं।
परचेज लेजर में यहाँ पर आपका परचेज होगा जिसका लेजर बनेगा, क्योंकि यहाँ पर हम इस कंपनी में ये पहली बार एंट्री कर रहे हैं परचेज की। और अंडर ये जाएगा परचेज अकाउंट के, सारी चीज़ें वैसी ही हैं। Purchase account under inventory value are affected यहाँ पर यस रहेगा, एंटर करेंगे। यहाँ पर GST जो है ये अप्लीकेबल रहेगी और सेट अल्टर GST डिटेल यहाँ पर नो रखेंगे क्योंकि हमें आइटम वाइज GST लगानी है, ठीक है, हमें लेजर पर सेट नहीं करना है। एंटर करेंगे, यहाँ पर हम बताएंगे गुड्स है और एंटर करके इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल में यहाँ पर हमारा रहेगा परचेज टैक्सेबल, क्योंकि हम एक ही स्टेट से माल को खरीद रहे हैं, उसी स्टेट से, ठीक है, तो ये परचेज टैक्सेबल रहेगा। नेम ऑफ आइटम कौन कौन से आइटम है, तो यहाँ पर हम आइटम फटाफट क्रिएट करते हैं कैबिनेट, और यहाँ पर इसका एचएसएन कोड भी दिया गया है, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें हम एचएसएन कोड भी यूज करेंगे, आप भी यूज करें। तो यहाँ पर ये कैबिनेट आइटम हमारा है और इसका ये एचएसएन कोड है, तो यहाँ पर अल्ट सी करते हैं और स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं कैबिनेट, ठीक है। और अंडर ये जाएगा आपका रॉ मटेरियल के, ठीक है, अंडर किसके जाएगा, रॉ मटेरियल के। यूनिट ऑफ मेजर यहाँ पर जो है ये आपका रहेगा नॉस, ठीक है, number of system, alternative unit यहाँ पर ये रहेगा नॉट अप्लीकेबल, और अगर अल्टरनेटिव यूनिट आपके में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इसके बारे में हम आगे समझेंगे। फिलहाल अभी हमारे में आ रहा है तो इसको हम नॉट अप्लीकेबल रखेंगे। एंटर करेंगे, यहाँ पर सेट कंपोनेंट बॉम, ये भी आप में ऑप्शन नहीं आ रहा होगा, हमारे में आ रहा है, ठीक है। देखिए क्या होता है कि यहाँ पर हम एफ ट्वेल्व की प्रेस करते हैं तो इनकी जरूरत हमें आगे पड़ेगी अभी, ठीक है। बॉम यानी कि B O M, bill of material, ठीक है, इस ऑप्शन को हमने यस कर रखा है क्योंकि इसको भी मैन्युफैक्चरिंग में हम यूज करेंगे। फिलहाल अभी हम नो कर देते हैं, जब यूज करेंगे तब इसको हम यस कर लेंगे। और यहाँ पर यूज अल्टरनेट यूनिट इस ऑप्शन को भी यहाँ पर हम नो कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे इसमें सारे नॉर्मल ऑप्शन है, ठीक है, जिसके बारे में आपको अच्छे से पता है। रॉ मटेरियल यहाँ पर यूनिट नॉस रहेगी और GST अप्लीकेबल यहाँ पर रहेगी और set alter GST detail yes करते हैं और इसमें यहाँ पर एचएसएन कोड यहाँ पर हम डालेंगे, ठीक है। अगर आप में ये ऑप्शन नहीं आ रहा तो यहाँ पर आपको एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है और इसमें से आपको एचएसएन जो है ये यस कर लेना है, ठीक है। Allow HSN and SAC detail yes कर लेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ये एचएसएन की फील्ड आ जाएगी। डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर आप डाल सकते हैं कैबिनेट का डिस्क्रिप्शन, इसके बारे में आप जो भी लिखना चाहें, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर इसको हम छोड़ते हैं और एचएसएन कोड को यहाँ पर हम कॉपी पेस्ट करते हैं, जो कि ऑलरेडी कॉपी है, पेस्ट। और यहाँ पर आपका रहेगा ऑन वैल्यू, ये रहेगा आपका टैक्सेबल, और कितना टैक्स लग रहा है वो यहाँ से हम देखेंगे, टैक्स लग रहा है एटीन परसेंट, ठीक है, ये एटीन परसेंट और एंटर, और यहाँ पर ये आपका रहेगा गुड्स, और फाइनली यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये स्टॉक आइटम बन गया। यहाँ पर हमारा जो लोकेशन रहेगा वो रॉ मटेरियल गोडाउन रहेगा, क्योंकि हम रॉ मटेरियल में ही इसको रखेंगे, ठीक है। क्वांटिटी यहाँ पर कितनी है, तो क्वांटिटी इसकी है हंड्रेड और रेट यहाँ पर है सिक्स हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है। तो यहाँ पर हंड्रेड और ये सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एंटर करेंगे, यहाँ पर टोटल हो गया। और इसी तरह से जिस तरह से यहाँ पर हमने कैबिनेट स्टॉक आइटम क्रिएट किया है और सारी प्रोसेस आप समझ चुके होंगे, बिल्कुल ठीक इसी तरीके से mouse, keyboard, RAM and hard disk, DVD, monitor सभी के लिए यहाँ पर है। और एचएसएन कोड के बारे में भी हमने बता दिया है। तो यहाँ पर हम वीडियो को पॉज करते हैं और फटाफट ये आइटम जो है वो चढ़ा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने सारे आइटम जो है वो चढ़ा दिए हैं, ठीक है। और इसका जो अमाउंट आ रहा है वो आठ लाख सात हज़ार पाँच सौ रुपये आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर बिना टैक्स के। और यहाँ पर अभी टैक्स हमने नहीं लगाया, ठीक है, सिर्फ आइटम यहाँ पर हमने चढ़ा दिए हैं।
ध्यान रखना है इन सभी में गोडाउन जो है वो आपको सेलेक्ट करना है रॉ मटेरियल गोडाउन, और यहाँ पर जब आप स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे तो जो इनका ग्रुप रहेगा वो भी आपका रॉ मटेरियल ग्रुप रहेगा, ठीक है, यानी स्टॉक ग्रुप जो है वो रॉ मटेरियल रहेगा। क्लियर है, एंटर करते हैं और यहाँ पर उसके बाद एक बार और एंटर करते हैं, C G S T S G S T का लेजर बनाते हैं और अंडर यहाँ पर ये जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्स के, ड्यूटीज एंड टैक्स, और एंटर करेंगे। यहाँ पर आपका ये रहेगा GST और ये सी GST बना रहे हैं तो यानी कि यहाँ पर आपका रहेगा सेंट्रल टैक्स, सेंट्रल टैक्स हो गया। और यहाँ पर राउंडिंग मेथड हम नॉट अप्लीकेबल कर देते हैं, एक्सेप्ट कर लेंगे और इसी तरह से यहाँ पर हम एस GST का भी लेजर बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एस GST और एंटर ड्यूटीज एंड टैक्स, यहाँ पर ये GST रहेगा और ये आपका रहेगा स्टेट टैक्स, एंटर करेंगे नॉट अप्लीकेबल एक्सेप्ट। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका टोटल अमाउंट जो है वो टैक्स के साथ में आ रहा है नौ लाख बावन हज़ार आठ सौ पचास रुपये, जो कि यहाँ पर बिल्कुल सही है, ठीक है। और अब यहाँ पर हम इस एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं, एंटर एंटर एंटर, और फाइनली यहाँ पर ये एंट्री हमारी एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने ये एंट्री कंप्लीट कर ली है क्वेश्चन नंबर टू, जहाँ पर सिर्फ माल को खरीदा गया था और कुछ नहीं था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस जो है वो हम स्टार्ट करेंगे अगस्त से, ठीक है, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग के लिए गुड्स तो होने चाहिए ना, तो वही गुड्स हम यहाँ पर परचेज कर रहे हैं अभी के लिए। चलिए फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है एक लाख बीस हज़ार रुपये बैंक में जमा किया गया है। फिर से यहाँ पर वाउचर आपका कंट्रा होगा, सिंपल सी एंट्री है, ठीक है। वाउचर यहाँ पर कंट्रा क्रेडिट में कैश कितना जमा किया गया, एक लाख बीस हज़ार रुपये, और एंटर करेंगे यहाँ पर डेबिट में आपका जो है ये आपका रहेगा आईसीआईसीआई बैंक, और एंटर करेंगे, फाइनली इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये एंट्री भी हमारी कंप्लीट हो गई, यहाँ पर सिंपल सी एंट्री थी। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन जिसमें कंपनी हायर्ड फॉलोइंग एम्प्लॉइज, यानी कंपनी ने क्या किया है, कुछ एम्प्लॉय को हायर किया है और ये आपको नहीं करना है, आपको भी पता चल गया होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ क्या हुआ है, हायर किया गया है और सैलरी इनको जो है वो हम अगले महीने देंगे, ठीक है। तो सिर्फ यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है और कुछ नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या किया गया है, company hired two buildings for office and godown, यानी कि यहाँ पर ऑफिस एंड गोडाउन के लिए जो है दो बिल्डिंग हायर की हैं, जिसमें से आपको पता है कि इसमें पच्चीस हज़ार रुपये का चेक इशू किया गया है एज अ सिक्योरिटी डिपॉजिट किया गया है, और बाकी यहाँ पर तीन हज़ार, दो हज़ार, ये तीन हज़ार रुपये ऑफिस का, दो हज़ार रुपये गोडाउन का किराया फिक्स किया गया है। तो जो कि एंट्री हमें नहीं करनी है, सिर्फ हमें सिक्योरिटी डिपॉजिट वाली पच्चीस हज़ार की एंट्री करनी है और इसको हम कई बार कर चुके हैं, कैश स्टडी वन टू थ्री सभी में आई थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक नई चीज़ है, वो क्या है, देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं नोट में, create voucher class bank payment and cash payment. अब ये क्या है इसको समझते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अभी तक क्या था कि जब भी हम पेमेंट करते थे, यानी कि हम कैश में पेमेंट करें या फिर हम चेक इशू करें, चेक इशू करने का मतलब क्या है, पेमेंट ही तो किया, चेक इशू करें तब भी हम पेमेंट वाउचर लगाते थे, और जब हम कैश में यानी नगद पेमेंट करते थे तब भी हम पेमेंट वाउचर लगाते थे। बात समझ आ गई, यानी कि पेमेंट वाउचर पर हम नगद वाली एंट्री भी होती थी और चेक वाली भी एंट्री होती थी। तो अगर हम चाहें दोनों को सेपरेट करना, थोड़ा और सेपरेट करना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि हम एक अपना voucher class क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, वो कैसा होगा तो वो तो भी हम प्रैक्टिकली देखेंगे, ठीक है, वो कैसे होगा मतलब। तो यहाँ पर आपको ये समझ आ गया होगा कि voucher class यहाँ पर हम क्यों यूज़ करने वाले हैं, इसके बेनिफिट क्या है वो भी आपको पता चल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम voucher class जो है वो बनाते हैं bank payment और cash payment की। तो यहाँ पर ये एक्चुअली पेमेंट ही वाउचर, ये दोनों ही पेमेंट रहेंगे, लेकिन एक क्लास होगी bank payment की और दूसरी होगी cash payment की। तो जब हम चेक इशू करेंगे तो सीधे bank payment लगा लेंगे और जब हम नगद पे करेंगे तो सीधे cash payment लगा लेंगे, ठीक है। अब इसके बेनिफिट क्या है वो आपको पता अभी चल जाएगा। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम ये दोनों voucher class जो है वो क्रिएट करते हैं और आपको ये भी पता चलेगा कि voucher class हमें कैसे क्रिएट करना है। ये चीज़ अभी तक हमने शायद नहीं देखी है, ठीक है। तो यहाँ पर voucher class क्रिएट करने के लिए आपको अल्टर में जाना है, ठीक है। वैसे तो नॉर्मली क्रिएट का मतलब क्रिएट में ही जाना है, लेकिन यहाँ पर हमें क्या करना है, पेमेंट वाउचर में ही हमें voucher class बनानी है, तो उसके लिए हमें अल्टर में जाना है। और अल्टर में जाने के बाद यहाँ पर हम चलेंगे वाउचर टाइप में और वाउचर टाइप में यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे पेमेंट वाउचर को, ठीक है। पेमेंट, और पेमेंट में यहाँ पर आपको नेम ऑफ क्लास लास्ट में ऑप्शन मिलेगा, तो सीधे यहाँ पर हमें माउस से क्लिक करके लास्ट में आ जाना है और यहाँ पर हमें क्लास बनानी है एक bank payment की, ठीक है। इसका आप नाम कुछ भी रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। फिलहाल यहाँ पर हम इसका नाम रखते हैं bank payment, ठीक है। यानी कि जब हम चेक इशू करेंगे तो bank payment voucher class लगाएंगे और जैसे ही हम bank payment यहाँ पर डाल के एंटर करेंगे तो इसमें यह पूछेगा कि किसको एक्सक्लूड करना है। एक्सक्लूड यानी कि bank payment वाउचर में कौन कौन से आप लेजर यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो bank payment होगा तो जाहिर सी बात है कि कैश का कोई मतलब नहीं होगा। ध्यान से समझना, अगर हम पेमेंट कर रहे हैं वो भी चेक के थ्रू, तो यानी कि वो bank payment होगा और bank payment में कैश का कोई काम नहीं है। तो यहाँ पर हम इसको क्या कर देंगे, एक्सक्लूड कर देंगे, ठीक है। कैश इन हैंड यहाँ पर हम एक्सक्लूड कर देंगे, एंटर करेंगे और फिर यहाँ पर एंटर कर देंगे, बस एक ही को हमें एक्सक्लूड करना है। और इंक्लूड क्या करना है, तो इंक्लूड हमें करना है बैंक अकाउंट को, ठीक है। अब बैंक अकाउंट ये क्या है, तो देखिए जब हम bank payment वाउचर से पेमेंट करेंगे तो जाहिर सी बात है कि bank payment यानी कि बैंक अकाउंट के अंडर जो भी बैंक है वही शो होनी चाहिए, तो बस उतनी ही आएंगी। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे बैंक अकाउंट, ठीक है। तो बात समझ आ गई होगी। हमने क्या किया, कैश को एक्सक्लूड कर दिया है और बैंक को इंक्लूड कर लिया है, किसमें, bank payment वाउचर में, ठीक है। और ठीक इसका अपोजिट करेंगे हम cash payment में। फिलहाल यहाँ पर हम इसको पहले एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। और इसमें हम नीचे लेजर भी बता सकते हैं, यानी कि किस मतलब लेजर का नाम क्या है, तो यहाँ पर हम बता देंगे आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर हमने सेट कर दिया और दूसरी यहाँ पर इसी तरह से हम बना लेंगे इसी के नीचे यहाँ पर फिर से cash payment, ठीक है। यहाँ पर अब की बार क्या रहेगा, कैश, तो ये cash payment एंटर करेंगे और यहाँ पर cash payment में अब की बार हमें क्या करना है, बैंक अकाउंट को और यहाँ पर बैंक ओवरड्राफ्ट को, इन सभी को जो है हमें एक्सक्लूड कर देना है और एंटर करेंगे और यहाँ पर हमें कैश इन हैंड को इंक्लूड कर लेना है, ठीक है। और फिर उसके बाद एंटर करेंगे लेजर नेम में यहाँ पर हमें कैश को सेलेक्ट कर लेना है, कैश को सेलेक्ट कर लेना है। बात समझ में आ गई होगी। चलिए यहाँ पर आपको एक बार फिर से दिखा देते हैं bank payment में क्या एक्सक्लूड किया, क्या इंक्लूड किया और लेजर नेम में हमारा क्या है, ठीक है। इसको आप देख ले, हो गया। वापस आते हैं और इसी तरह से यहाँ पर आपका ये cash payment में हो गया, ठीक है, ये भी हो गया। वापस आते हैं और अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, एंटर करते हैं और एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पर एक बार और एंटर और ये आपका एक्सेप्ट हो गया। तो यहाँ पर हमने voucher class दोनों की बना ली। अब चलते हैं यहाँ पर हम ट्रांजैक्शंस में और वाउचर में एंट्री करते हैं। तो अभी तक हम क्या कर रहे थे कि नॉर्मली इस तरह की एंट्री पेमेंट वाउचर पे कर रहे थे, लेकिन अब हम क्या करेंगे, अगर चेक इशू किया गया है तो हम bank payment पे करेंगे और अगर नगद पे किया गया है किसी भी एंट्री में तो हम cash payment वाउचर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या यूज करना है, bank payment. ध्यान रखना आगे से जब हम चेक इशू करेंगे तो सीधे यूज करेंगे bank payment वाउचर का। तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा हमारा वाउचर क्या रहेगा, bank payment. तो उसके लिए हमें प्रेस यहाँ पर F5 ही करना है, यानी पेमेंट वाउचर के लिए शॉर्टकट की वही प्रेस करनी है F5।
और यहाँ पर आपको वाउचर टाइप में जो क्लास है इसकी ये सेलेक्ट कर लेनी है, bank payment या फिर cash payment. तो हमें क्या करना है, bank payment. तो जैसे ही यहाँ पर हम bank payment डाल के एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर कुछ इस तरह से सिंगल एंट्री मोड में सिस्टम आ जाएगा, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है देखिए, यहाँ पर अकाउंट में ऑटोमेटिक बैंक सेट हो चुका है, क्योंकि उसे पता है कि आप bank payment voucher class आपने सेलेक्ट किया तो कैश ही सॉरी बैंक ही आने वाली है, ठीक है। बस हो गया। पर्टिकुलर में यहाँ पर आपका क्या होगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट, जिसका लेजर पहले से बन चुका है, क्योंकि सिक्योरिटी डिपॉजिट ये हमने मतलब इसका क्लोजिंग बैलेंस भी डाला था, ठीक है, जो कि पैंतालीस हज़ार यहाँ पर आप देखेंगे इसका अमाउंट दिखा रहा है, और पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर और हम सिक्योरिटी डिपॉजिट कर रहे हैं, तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार। तो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको अच्छे से समझ आ गई होंगी, कोई कंफ्यूजन नहीं। एंटर करते हैं और फाइनली यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे कि यहाँ पर इंस्टेंट डेट जो है ये आपको डालनी होगी, ठीक है, I N S T date. तो ये इसलिए डालनी होगी क्योंकि यहाँ पर इसमें बाय डिफॉल्ट बैंक सेट है ना, तो अभी तक ये ऑप्शन आ रहा था लेकिन कंपलसरी नहीं था, लेकिन अभी कंपलसरी है। तो वैसे तो यहाँ पर इंस्टेंट डेट यानी कि जिस डेट में आप चेक इशू कर रहे हैं वो डेट डालनी होती है, लेकिन यहाँ पर हम फर्स्ट जुलाई ही रखेंगे क्योंकि आपको पता है कि इसमें हम फर्स्ट और सेकंड के अलावा और कोई डेट नहीं डाल सकते, यानी first second and last month की first date second date and last month के अलावा कोई डेट नहीं डाल सकते। फिलहाल यहाँ पर हमने एक साथ डाल दिया और एंटर किया और इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया। तो इससे क्या हुआ कि अगर आप bank payment करते हैं तो यहाँ पर आपको कैश वगैरह नहीं, मतलब बैंक वगैरह लेजर नहीं बताना पड़ता कि डेबिट क्या होगा क्रेडिट क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर जाहिर सी बात है कि जब आप पेमेंट कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि कैश या फिर बैंक आपका क्रेडिट ही होना है, और जब आप bank payment कर रहे हैं तो फिर क्रेडिट में आपका बैंक ही होना है, ठीक है। तो इस लॉजिक के आधार पर यहाँ पर ये ऑटोमेटिक वाउचर पेमेंट में आईसीआईसीआई बैंक क्रेडिट साइड में सेट हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर ये जो अकाउंट में दिख रहा है ना, ये क्रेडिट है। चलिए, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये कंप्लीट हो गया है और इसमें हमने ये भी देखा है कि voucher class जो है वो किस तरह से क्रिएट की जाती है। फिर उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें यहाँ पर फिर से कंपनी ने जो है वो कुछ परचेज किया है, कुछ आइटम परचेज किए हैं जिसमें मदरबोर्ड वगैरह, प्रोसेसर, ये सारी चीज़ें हैं। तो ऐसा करते हैं कि वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स से हम अगली वीडियो से कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.